टीम इंडिया को न्यूजिलेंड दौरे पर जाने से पहले एक बहुत बड़ा जटका लगता नजर आ रहा है इंडियन ओपनर श्रिकर धवन चोटिल हो गए हैं और अब उनका न्यूजिलेंड दौरे पर जाना काफी मुश्किल लग रहा है बैंगलोर में उस्रिकर धवन को फिल्डिंग के दौरान चोट लगी जिसके बाद वो बल्ले बाजी करने भी नहीं आ पाए भारती क्रिकेट टीम के नुभवी ओपनर श्रिकर धवन का अगामी न्यूजिलेंड दौरे पर जाना अब मुश्किल दिख रहा है आपको बता दें श्रिकर धवन को ऐस्ट्रेलिया के खिलाब रवी बार को बंडे सीरीज के आखरी मुकाबले में कंधे पर चोट लगी वहीं ऐस्ट्रेलिया के कप्तान रॉन फिंच ने टॉस जीत कर तीसरे मुकाबले में पहले बल्ले बाजी करने का फैसला लिया और उस्ट्रेलिया की पारी के दौरान पाचवे ओवर में फिल्डिंग करते वक्त श्रिकर धवन चोटेल हो गए और अब न्यूजिलैंड टूर पे श्रिकर धवन का जाना नामुम्किन सा नजर आ रहा है विराट कोहली कह रहे हैं कि श्रिकर की चोट गंभीर है अगर वो रिकावर जल्दी कर पाते क्योंकि 24 जनवरी से पहला टी-20 खेला जाएगा आपको बता दे इंडिया न्यूजिलैंड जा रहा है जहाँ पर उसे 5 टी-20, 2 वंडे, 2 टेस्ट और 3 वंडे खेलना है इसके लिए श्रिकर धवनब टीम में होंगे की नहीं ये वक्त आके पता चलेगा और उनकी चोट पे डिपेंड करेगा नक्स तनान स्पोर्स की रिपोर्ट